डियर स्टूडेंट्स, मैं Dr Monica Dungarwal आज अपने इस वीडियो में विटामिन B12 की जानकारी देने जा रही हूँ। विटामिन B12 एक जल घुलनशील विटामिन होता है और यह विटामिन भी हमारे शरीर के लिए अति आवश्यक विटामिन है। Vitamin B12 vitamin B12 की खोज सन 1948 में रिक्स द्वारा की गई थी। इस विटामिन में कोबाल्ट, जो एक महत्वपूर्ण खनिज लवण होता है, उपस्थित होता है। इस कोबाल्ट की उपस्थिति के कारण ही इस विटामिन को सामूहिक रूप से कोबालामिन भी कहा जाता है। यह विभिन्न रूपों में पाया जाता है और इसके जो रूप है उसमें पहला है हाइड्रोक्सी कोबालामीन, दूसरा है मिथाइल कोबालामीन और तीसरा है साइनोकोबालामीन। पर्निशियस जो एनीमिया होता है या रक्त अल्पता होता है, इसके निवारण के लिए विटामिन B12 का ही प्रयोग किया जाता है। अब हम बात कर रहे हैं विटामिन B12 की रासायनिक विशेषताओं के बारे में। जब विटामिन B12 की रासायनिक विशेषताओं की बात करते हैं तो यह लाल रंग का सुई के आकार का रवेदार पदार्थ होता है। जल में यह कम घुलनशील होता है, अर्थात यह पूर्ण रूप से घुल नहीं पाता है। ताप से यह प्रभावित नहीं होता है, अर्थात हाई टेम्परेचर पे विटामिन B12 जो है वह नष्ट नहीं होता है। शक्तिशाली अम्ल एवं क्षार के प्रति अस्थिर होता है। शक्तिशाली का तात्पर्य यहाँ पे सांद्र अम्ल और क्षार से है कि उसकी उपस्थिति में यह नष्ट हो जाता है। प्रकाश में यह अस्थिर होता है और इसमें करीब 4% तक कोबाल्ट प्रेजेंट होता है और इसी प्रेजेंस के कारण से यह अन्य विटामिन से भिन्न होता है। अब हम बात कर रहे हैं विटामिन B12 के कार्यों के बारे में कि विटामिन B12 हमारे शरीर में किस प्रकार से कार्य करता है। विटामिन B12 लाल रक्त कणिकाओं की परिपक्वता के लिए नितांत आवश्यक होता है। पर्निशियस रक्त अल्पता की स्थिति में रक्त में जो लाल रक्त कणिकाएं होती है उनकी संख्या काफी कम हो जाती है तथा इनका आकार भी सामान्य की अपेक्षा बहुत अधिक बड़ा हो जाता है और यह स्थिति तभी सुधर पाती है जब व्यक्ति को या तो B12 के दवाइयां दी जाए या फिर अगर वो बहुत सीवियर स्टेज है तो उस व्यक्ति को B12 के इंजेक्शन भी लगाने पड़ते हैं। जब B12 के इंजेक्शन लगाए जाते हैं तो वापस से बोन मेरो के अंदर कोशिकाओं में परिवर्तन आने लगता है, रेड ब्लड सेल्स जो होती है वो बनने लग जाती है।
दूसरा फंक्शन है कोएंजाइम की तरह कार्य करना। विटामिन बी ट्वेल्व जो होता है वह कोएंजाइम की तरह से कार्य करता है और इन कोएंजाइम को कार्बेमाइट कोएंजाइम भी कहा जाता है। परंतु ये जो कोएंजाइम होते हैं इनके निर्माण के लिए कई सारे पोषक तत्व भी चाहिए होते हैं, जैसे राइबोफ्लेविन है, निकोटिनिक अम्ल है, मैग्नीशियम है, इन सब की भी आवश्यकता पड़ती है। यह कोएंजाइम प्यूरिन्स तथा पिरामिडीन्स के उपापचय में सक्रिय भूमिका निभाने का कार्य करते हैं, जिससे कि न्यूक्लियोप्रोटीन्स जो होते हैं उनका संश्लेषण होता है। और न्यूक्लियोप्रोटीन्स जो है सामान्य रक्त कणिकाओं के निर्माण के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं। इसका नेक्स्ट फंक्शन है यह कार्बोहाइड्रेट, वसा व प्रोटीन के उपापचय में सक्रिय भूमिका निभाता है। इसके अलावा फॉलिक अम्ल के उपापचय में भी विटामिन जो बी ट्वेल्व होता है वह अपनी इंपॉर्टेंट भूमिका निभाने का कार्य करता है। विटामिन बी ट्वेल्व जो होता है वह भूख को बढ़ाता है, अतः पर्याप्त मात्रा में भोजन करने से रोगी के स्वास्थ्य में शीघ्रता से सुधार आने लगता है। नेचुरल है, वो भूख को बढ़ाएगा, व्यक्ति को भूख लगेगी तो वो और खाना खाएगा, और अगर वो जो खाना है पर्याप्त मात्रा में खा रहा है, संतुलित खा रहा है, तो उसके स्वास्थ्य में धीरे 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 सुधार आने लगता है। हमारे ऊतकों में कई सारी जैविक व रासायनिक क्रियाएं चलती रहती है। इन जैविक और रासायनिक क्रियाओं को संपन्न करने के लिए विटामिन बी ट्वेल्व युक्त कोएंजाइम की आवश्यकता होती है। और ये जो कोएंजाइम होते हैं जो कि विटामिन बी ट्वेल्व के द्वारा बने होते हैं, ये जैविक व रासायनिक क्रियाओं को संपन्न कराने में मदद करते हैं। यकृत में वसा को संग्रहित होने से बचाता है, अर्थात एक्सेस में उसका स्टोरेज नहीं होने देता है। यह विटामिन एक कार्बन इकाई के परिवहन में सहायक होता है तथा ट्रांसमिथिलेशन प्रक्रिया में भाग लेता है, जैसे मिथियोनिन से कोलिन का निर्माण होना या ग्लाइसिन से सैरीन का निर्माण होना। नाड़ी ऊतकों में होने वाले उपापचय में यह सहायक होते हैं। मिथियोनिन तथा कोलिन इन दोनों के ही निर्माण में विटामिन बी ट्वेल्व जो होता है वह सक्रिय भूमिका निभाने का कार्य करता है। पर्निशियस रक्त अल्पता के कारण जो मानसिक रोग हो जाते हैं व्यक्ति को, साथ में उस व्यक्ति में जो मानसिक गड़बड़ियां उत्पन्न हो जाती है, उनका निवारण भी विटामिन बी ट्वेल्व के सेवन से हो जाता है।
डीएनए के निर्माण में कोएंजाइम की तरह से विटामिन बी ट्वेल्व कार्य करता है। जब डीएनए का निर्माण नहीं हो पाता है तब जो अपरिपक्व लाल रक्त कण होते हैं वह विभाजित नहीं हो पाते हैं, साथ में आकार में बढ़ जाते हैं और इसे ही मेगालोब्लास्ट कहा जाता है। अब हम बात करेंगे विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के प्रभाव के ऊपर। विटामिन बी ट्वेल्व की जब भी किसी व्यक्ति के शरीर में कमी हो जाती है उस समय पर उसे पर्निशियस एनीमिया या रक्त अल्पता नामक रोग हो जाता है। इस रोग के अंदर व्यक्ति के शरीर में जो लाल रक्त कणिका है, आरबीसी है, उनकी संख्या काफी कम हो जाती है। एक सामान्य व्यक्ति के अंदर लाल रक्त कणिकाओं की जो सामान्य समय पर संख्या होती है वो 4.5 से 5.5 होती है, जो कि कम होके ओनली 1.5 से 2.5 मिलियन रह जाती है। जिस तरह से आरबीसी के काउंट कम हो जाते हैं उसी तरीके से ब्लड के अंदर हीमोग्लोबिन का लेवल भी कम हो जाता है। यह जो लेवल होता है 8 से 9 प्रतिशत ही रह जाता है, जबकि सामान्य व्यक्ति के अंदर यह जो लेवल है वो 12 से 14 प्रतिशत तक होता है। हीमोग्लोबिन का लेवल कम होना एनीमिया का एक इम्पॉर्टेंट या हम कहें कि मुख्य लक्षण होता है और इसके कारण से व्यक्ति में कई सारे अन्य लक्षण भी दिखाई देने लग जाते हैं। इसके अलावा व्यक्ति के जो आमाशयिक रस होता है उस आमाशयिक रस में पर्याप्त मात्रा में अंतःकारक उपस्थित नहीं होते हैं और जब भी कभी भी ऐसा होगा कि जब आमाशयिक रस में पर्याप्त मात्रा में अंतःकारक उपस्थित नहीं होंगे उस कंडीशंस में विटामिन बी ट्वेल्व का जो है अवशोषण ठीक प्रकार से नहीं हो पाएगा और जब इसका अवशोषण ठीक प्रकार से नहीं होगा तो शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो जाती है और इस कमी के कारण से व्यक्ति में कई सारे लक्षण जो हैं वो दृष्टिगोचर होते हैं। और जब हम इन लक्षणों की बात करते हैं तो सबसे पहले हम माउथ की या मुंह की बात करेंगे। तो उस व्यक्ति के मुंह में जिसमें कि पर्निशियस एनीमिया रोग हुआ है उसके मुंह में छाले पड़ जाते हैं, जीभ में जलन होने लगती है और जीभ में कई बार दरारें भी बन जाती हैं। जब हम आमाशय की बात करते हैं तो आमाशय की वे कोशिकाएं जिनसे कि आमाशयिक रस बनता है या गैस्ट्रिक जूस बनता है तथा एंजाइम निष्कासित होते हैं, ये कोशिकाएं क्षीण होकर नष्ट होने लगती है। फलतः आमाशयिक स्राव के अंदर जो HCl निकलता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो निकलता है या पेप्सिन या इंट्रिंसिक फैक्टर जिसे कि अंतःकारक भी कहा जाता है, इन सभी चीजों का अभाव हो जाता है। तो नेचुरल है कि जो भोजन का अवशोषण होता है या पाचन होता है वो कार्य पूर्ण रूप से नहीं हो पाएगा।
अस्थि मज्जा के बाहरी स्वरूप में परिवर्तन आ जाता है। परिपक्व लाल रक्त कणिकाएं अस्थि मज्जा के बाहर नहीं निकल पाती है। बोन मैरो का जो बच्चों बाहर का स्ट्रक्चर होता है उसमें भी परिवर्तन हो जाता है, साथ में आरबीसी सेल्स जो होती है वो बाहर नहीं निकल पाती है, उन्हीं में फंसी रह जाती है। लाल रक्त कणिकाओं की संख्या में या आरबीसी सेल्स में आ, के नंबर्स में कमी आ जाती है और उनका जो आकार होता है सामान्य आकार से काफी बड़ा हो जाता है। अब हम बात कर रहे हैं इसी के अंदर कि रक्त में जो लाल रक्त कणिकाएं हैं उनकी संख्या जो होती है वो बहुत ही कम हो जाती है, जो कि हमने अपनी पिछली स्लाइड्स में देखा था। और साथ में हीमोग्लोबिन की जो मात्रा है अगर उसको भी देखा जाए तो वह भी काफी कम हो जाता है सामान्य के कंपैरिजन में, और ये चीज भी हमने पिछली स्लाइड में अच्छे से आपको बताई थी। रक्त सीरम में विटामिन बी ट्वेल्व का जो स्तर होता है वह भी सामान्य स्तर के कंपैरिजन में काफी कम हो जाता है। सामान्य व्यक्ति के अंदर जो है बी ट्वेल्व का जो लेवल होता है वो करीब 200 से 300 माइक्रोग्राम होता है, जबकि पर्निशियस एनीमिया जिस व्यक्ति को हुआ है उसमें यह लेवल कट घटकर करीब 10 से 12 माइक्रोग्राम ही रह जाता है। साथ में अगर हम त्वचा को देखते हैं उस व्यक्ति की तो वह त्वचा पीली हो जाती है, उसके हाथ पैर सुन्न हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति को थकान शीघ्र होने लगती है और काम में उसका मन नहीं लगता, यानी काम के प्रति अनिच्छा हो जाती है। शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से नाड़ी के संबंधी विकार भी उत्पन्न हो जाते हैं, नाड़ी तंतुओं में घाव हो जाता है। इसके अलावा जो स्पाइनल कॉर्ड या सुषुम्ना नाड़ी होती है इसके व्हाइट मैटर या श्वेत पदार्थ के बाहरी आवरण का भी नाश होने लगता है। फलतः नाड़ी संबंधी रोग उत्पन्न हो जाते हैं, जैसे व्यक्ति की व्यग्रता बढ़ जाती है, चिड़चिड़ापन बढ़ जाता है, भूख में कमी आ जाती है, उस व्यक्ति को चक्कर आने लगते हैं, सिर में दर्द रहने लग जाता है, मानसिक तनाव इसके मुख्य लक्षण होते हैं। अब हम बात कर रहे हैं विटामिन बी ट्वेल्व के प्राप्ति के साधन के बारे में कि किन किन साधन से यह हमें प्राप्त होता है। जब इसके सोर्सेज की बात की जाती है तो विटामिन बी ट्वेल्व केवल प्राणिज या एनिमल भोज्य पदार्थों में ही उपस्थित होता है। यकृत जो है विटामिन बी ट्वेल्व का सर्वोत्तम साधन होता है। इसके अलावा यह मांस, मछली, अंडा आदि में भी उपस्थित होता है।
ताजा दूध, दूध का पाउडर, पनीर आदि भोज्य पदार्थों से भी इसको प्राप्त किया जाता है, परंतु यह इसके बहुत ही सामान्य स्रोत होते हैं क्योंकि इसके अंदर अल्प मात्रा में ही विटामिन बी ट्वेल्व उपस्थित होता है। कई बार जिनको विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी होती है, मेडिसिन या इंजेक्शन के अलावा भी उन्हें कहा जाता है फर्मेंटेड प्रोडक्ट खाने को, या दही चावल को थोड़ी देर के लिए रख दीजिए मिक्स करके शक्कर डाल के और फिर उसको ग्रहण करें, या दूध, ठंडी रोटी दूध के अंदर मिक्स करके खाने को, क्योंकि इन सब चीजों से क्या होता है कि उन फूड स्टफ में विटामिन बी ट्वेल्व का डेवलपमेंट हो जाता है। इस स्लाइड में बच्चों हम बात कर रहे हैं विटामिन बी ट्वेल्व की दैनिक आवश्यकता की, कि विटामिन बी ट्वेल्व की क्या दैनिक आवश्यकता है जो कि आई सी एम आर या Indian Council of Medical Research के द्वारा भारतीयों के लिए दी गई है। जब इस आवश्यकता को हम देखते हैं तो शिशुआवस्था अर्थात जन्म से लेके एक साल तक के जो बच्चे की रिक्वायरमेंट आई सी एम आर के द्वारा बताई गई है वो है पॉइंट टू माइक्रोग्राम प्रतिदिन। इसी तरीके से एक से अठारह वर्ष के जो बच्चे हैं, इसमें सारा एज ग्रुप यहाँ पर आ गया है बच्चों, भले वो वन टू थ्री हो, फोर टू सिक्स हो, सेवन टू नाइन है, या टेन टू ट्वेल्व है, थर्टीन टू फिफ्टीन है, या सिक्सटीन टू एटीन ईयर्स है। इन सभी बच्चों के लिए सेम विटामिन बी ट्वेल्व की आवश्यकता होती है जो कि है पॉइंट टू से लेके एक माइक्रोग्राम विटामिन बी ट्वेल्व प्रतिदिन। इसी तरीके से वयस्क पुरुष की जो विटामिन बी ट्वेल्व की आवश्यकता बताई गई है वो है एक माइक्रोग्राम प्रतिदिन। वयस्क महिला के लिए विटामिन बी ट्वेल्व की जो आवश्यकता है वह भी वयस्क पुरुष के समान ही है, जो है एक माइक्रोग्राम प्रतिदिन। गर्भस्थ महिला की विटामिन बी ट्वेल्व की जो आवश्यकता है वह वयस्क पुरुष और वयस्क महिला के समान ही एक माइक्रोग्राम प्रतिदिन है। धात्री महिला या स्तनपान कराने वाली जो महिला होती है उसकी विटामिन बी ट्वेल्व की रिक्वायरमेंट आई सी एम आर के द्वारा 1.5 माइक्रोग्राम प्रतिदिन होती है। इसी के साथ हमारा जो आज का ये टॉपिक है विटामिन बी ट्वेल्व वह समाप्त होता है। विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में हमने पूरा डिटेल से इस वीडियो में देखा है, जितना कि आपके कोर्स के अंतर्गत है कि विटामिन बी ट्वेल्व के क्या कार्य हैं, उसकी कमी से हमारे शरीर में क्या रोग हो जाते हैं, किन साधनों के द्वारा, किन सोर्सेज के द्वारा हम विटामिन बी ट्वेल्व को प्राप्त कर सकते हैं, इसके कमी के हमारे शरीर में क्या लक्षण दृष्टिगोचर होते हैं, साथ में आई सी एम आर के द्वारा क्या रिक्वायरमेंट दी गई है। थैंक यू बच्चों।